तीनों कृषि कानूनों को निरस्त करने की केंद्र की घोषणा के बाद संयुक्त किसान मोर्चे ने लखनऊ में किसान महापंचायत की बैठक की, जो कि शुरू हो चुकी है। ये बैठक लखनऊ के ईको गार्डन बंगाल बाजार में आयोजित की गई है। महापंचायत में किसान नेता राकेश टिकैत, दर्शन पाल समेत तमाम किसान नेता शामिल हुए। राकेश टिकैत ने कहा कि सरकार द्वारा जिन कृषि सुधारों की बात की जा रही है वो नकली और बनावटी है। इन सुधारों से किसानों की बदहाली रुकने वाली नहीं है। कृषि के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य को कानून बनाना सबसे बड़ा सुधार होगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि रैली का सबसे बड़ा मुद्दा केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी की गिरफ्तारी की मांग है। वहीं एसकेएम आगे के कदमों पर फैसला करने के लिए 27 नवंबर को एक और बैठक करेगा, जबकि 29 तारीख को किसानों का संसद तक निर्धारित मार्च यथावत बना हुआ है। यानी बात बिल्कुल वही है कि कृषि कानूनों को वापस लेने की घोषणा भले ही यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर दी हो और उसके बाद निश्चित रूप से इन किसानों द्वारा नाचने गाने या उत्सव के की तस्वीरें हमारे पास आनी चाहिए थी, लेकिन आंदोलन फिर भी जारी है। कोई उत्साह नहीं दर्शाया जा रहा। किसानों की जीत का दावा जरूर किया जा रहा है। सरकार ने यह भी आश्वासन दिया प्रधानमंत्री मोदी ने कि इससे जुड़ी संवैधानिक प्रक्रिया आने वाले सत्र में कर ली जाएगी, पूरी कर ली जाएगी। बावजूद इसके किसान आंदोलन लगातार जारी है, क्योंकि इसका सीधा ताल्लुक कृषि कानूनों के अलावा आने वाले विधानसभा चुनाव से ही है। और इधर झंडे आप देख सकते हैं, यहाँ पर वामपंथी दलों के झंडे नजर आ रहे हैं। किसान संगठन लगातार जुटे हुए हैं और लखनऊ में ये खासतौर से ये जलसा किया गया। आलोक।